बैदिली में केंद्री मंत्री प्रहराद जोशी ने कहा कि करनाटक में जो कॉंग्रिस पार्टी की सरकार है उस सरकार में बहुत बड़े बड़े घोटाले हुए हैं उसे दो घोटाले में सीधे सीधे मुख्यमंत्री शामिल है करनाटक के मुख्यमंत्री सीधे तौर पर M.U.D.A. घोटाले में शामिल है और वालमी की घोटाले में भी मुख्यमंत्री जिम्मेदार है इस विशे को लेकर आज दोनों सदनों में मुद्दा उठा लेकिन कॉंग्रेस में राज सभा में इस पर चर्चा नहीं होने दी और लोग सभा में काफी शोर कर P.C. मोहन को रोकने की कोशिश की इसका अर्त है कि इसमें कॉंग्रेस पार्टी और उनके हाई कमान भी शामिल है आज करना तक में कॉंग्रेस पार्टी के जो सरकार है उस सरकार में जो बहुत बड़ा-बड़ा दो-तीन गोटा ला हुआ है उसमें तो दो में तो डायरेक्टली चीफ मिनिस्टरी इन्वाल्ड देट इटसल्फ इसकैम उसकैम में मोडा के स्कैम में तो स्वाइब मुख्यमं तरी लाबारती है और वालमी की बोर्ड का जो 189 क्रोर्स का 87 क्रोर्स का जो स्कैम है उसमें जो बैंक ट्रेजरी से एक बैंक को ट्रांसफर हुआ है बाद में अनौतराइज ली एक SBA ब्रैंच से वसंतनगर ब्रैंच से यम्जी रोड ब्रैंच में नया एक अकाउंट ओपन करके ट्रांसफर करके अन कई लोगों को उसको पैसा दिया है तो विच्ट्रा किया है उसके बाद ये तो डैरेक्ली मुख्यमंत्री के ट्रेजरी मुख्यमंत्री के अंडर आता है तो मुख्यमंत्री इसके लिए जिम्मेदार है तो इस विशाई को लेके आज लोकसबा में हमारे बेंगलूर नौर्थ के एंपी श्री पीसी मोहन तो बेंगलूर सेंट्रल के एंपी श्री पीसी मोहन राजसबा के हमारा इरणा कडाडी जी ये दोनों उठाया दोनों से दोनों में कॉंग्रेस पार्टी जो भृष्ट कॉंग्रेस सरकार है उदर को बचाना चाती है सेफ़गार करना चाते है इसलिए राजसबा में तो बिल्कुल अलोही नहीं किया लोकसबा में शोर शराब करके पीसी मोहन को बात करने के रोकने का कोशिश किया इसका आरते है कॉंग्रेस पार्टी पूरे इसमें कॉंग्रेस पार्टी का हाई कमांड का भी शेर है इसमें तो इसलिए आज जो तो कम से कम लोकसभा और राजसभा जो इतना बड़ा स्कैम हुआ है स्वए मुक्यमंतरी नौल्ट है तो इसके बावजूद भी कॉंग्रेस पार्टी कुछ एक्शन नहीं ले रहा है मुझे लगता है कॉंग्रेस हाई कमांड इसमें शामिल है इसके कारण तुन लोगों ने इज़र उठाने के लिए अलो नहीं किया चालिस मनिट तक राजसभा में एरणा कराणी को बात करने के लिए नहीं दिया लोकसभा में तो इतना शोर शराब है किया तो इस शोर शराब है में भे हमने हमने बात रखने का कोशिश किया Congress Party is known for the corruption Congress Party is known for the scam तो इसलिए ए लोग कुछ लोगों को बचाने के चक्कर में पोरा सदन को नचलाने का निरने किया और सोर शराबा किया इसमें हम खंडन करते हैं